सुषमा स्वराज को याद करें, वो कहती थी कि आड़ती किसान का एटीएम है। आम आदमी पार्टी पहले दिन से किसानों के साथ है।
आम आदमी पार्टी के राज्यसभा सांसद सुशील गुप्ता ने शनिवार को हांसी में विभिन्न कार्यक्रमों में हिस्सा लिया। सबसे पहले सांसद अनाज मंडी में आप नेता सचिन जैन के आह्वान पर आड़तियों से मिलने पहुंचे और कहा कि आज केंद्र सरकार व्यापारियों और किसानों के बीच दो फाड़ करने का काम कर रही है। पहले इस सरकार ने व्यापारियों को चोर कहा और अब बिचौलिए कह रही है। यह सरकार आम आदमी को लूटने वाली और चंद उद्योगपतियों की है और देश का बेड़ा गर्क करने वाली है। यह सरकार चाहे रेल हो, हवाई जहाज हो या सरकारी संस्थान, सब बेच रही है।
सुषमा स्वराज को याद करें, वो कहती थी कि आड़ती किसान का एटीएम है और आज ये इनको कभी बिचौलिया बोलते हैं, कभी चोर बोलते हैं। इनकी मंडी व्यवस्था को ख़त्म करने का पूरा इंतजाम इन तीनों काले कानूनों के माध्यम से कर दिया। किसान को तबाह करने का ये तीनों कानून है, जिसको लेके केंद्र सरकार इतने घमंड के अंदर है कि 101 दिन से किसान बॉर्डर के ऊपर बैठा हुआ, आज भारत सरकार बात करने के लिए तैयार नहीं है। हरियाणा सरकार कभी इनको आतंकवादी कहती है, कभी इनको चाइना से जोड़ती है, कभी पाकिस्तान से जोड़ती है, परंतु बात करने के लिए तैयार नहीं है। ऐसी स्थिति के अंदर जब 300 से ऊपर किसानों ने शहादत दे दी तो हरियाणा का कृषि मंत्री बोलते हैं कि अपनी स्वेच्छा से मर रहे हैं। बहुत शर्म की बात है कि किसानों की बात ना करना के अलावा ये किसानों का उपहास करते हैं, उनका मजाक उड़ाते हैं और किसी तरीके से इस आंदोलन को गैर कानूनी तरीके से कुचलने की कोशिश करते हैं। जिस प्रकार से गैर कानूनी तरीके से संसद में इन्होंने कानून बनाया और बिना वोटिंग के इस कानून को पारित किया, ऐसा ही कुछ तरीका लगा के किसान आंदोलन को कुचलने की इनकी कोशिश है। परंतु हिंदुस्तान का किसान आज इस सरकार के खिलाफ उठ खड़ा हुआ है और तीनों काले कानूनों के विरोध के अंदर लगातार Delhi के बॉर्डर पर चारों तरफ बैठा हुआ है।
आम आदमी पार्टी फुल सपोर्ट कर रही है किसानों
आम आदमी पार्टी पहले दिन से किसानों के साथ है। अरविंद केजरीवाल जी ने कहा था कि हम सेवादार के रूप में किसानों की सेवा कर रहे हैं, चाहे वो बिजली के माध्यम से हो, पानी के माध्यम से हो, इंटरनेट के माध्यम से हो, फल सेवा के माध्यम से हो, या हमने जेल बनाने के लिए उनको मना कर दिया, कोई ज़मीन नहीं दी। Delhi सरकार किसानों के साथ है।
विपक्ष के जो नेता और पार्टी है वो आ, कुछ दिनों बाद विधानसभा में अविश्वास प्रस्ताव पारित करेंगे, उस पर आप क्या कुछ?
ये BJP और जेजेपी का गठबंधन मलाई के लालच का गठबंधन है, चाहे वो रजिस्ट्री घोटाला हो, चाहे वो शराब घोटाला हो, पूरी तरीके से घोटालों में लिप्त है।
और किसानों के विरुद्ध के अंदर काम कर रहे हैं। जब ये चुनाव पंचायत के लिए इसलिए इन्होंने टाल दिए कि इनको पता है कि गांव के व्यक्ति अब Bjp से नफरत करने लग गए।
इसके बाद सांसद सुशील गुप्ता आम आदमी पार्टी नेता राजीव पाली द्वारा अंबेडकर चौक के नजदीक आयोजित युवा सम्मेलन में पहुंचे और युवाओं को संबोधित किया। सांसद ने युवाओं को कहा कि वर्तमान सरकार, चाहे वह केंद्र की हो या राज्य की, वह युवाओं को रोजगार देने में नाकाम रही।